हाई दोस्तों नमस्कार आईए एक बार फिर से आपका स्वाकत करते हैं आपके अपने चैनल देवा एजुकेशन में उम्मीद करते हैं कि उत्तर प्रदेश इस्पेसल यूपी इस्पेसल जीके जीएस और जीए की जो क्लास आपके लिए हम प्रोवाइड कर रहे हैं ये आप को बहुत ही लाबकारी सीध हो रही होगी और स्क्रीन पे जो आपको बुक दिखाई दे रही है इस पूरी बुक को हम इस बीडियो की स्रिंखला में पूरा करने वाले हैं तो आज बीडियो की स्रिंखला में बीडियो नमबर साथ आ रही है में दोस्तों और इस बीडियो मे आज हम चेप्टर नमबर 14 आर्थिक परिद्रिस्य की चर्चा करने वाले हैं थोड़ा चेप्टर लेंदी है इसलिए एक ही चेप्टर लिया गया है तो चलिए देर न करते हुए आगे बढ़ते हैं चेप्टर नमबर 14 की दरब और आपका पहला कुश्चन्स है निमन में किस आर्थिक चेतर में क्रिसी जोतों का आउसत आकार सरवाधिक है मेरे दोस्तों इसका बिल्दकुल सही जवाब बुंदेल खंड आउसन नमबर B हो जाएगा आगे बढ़ेंगे उत्तर प्रदेश की आय का सबसे बड़ा भाग प्राप्त होता है मेरे दोस्तों तो उत्तर प्रदेश ब्यापार कर से सबसे ज़्यादा आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों तीसरा नमबर लेंगे कुश्चन उत्तर प्रदेश के बारे में क्या असत्त है मेरे दोस्तों PCS पे कुशन पूछा गया है तो असत्ते बात बतानी है तो चलिए पहला कुशन देखिए आपे एक ABCD दिया है तो एक तरह से पर चलेंगे उत्तर प्रदेश सरवाधिक जनसंख्या वाला एवं धीमे बिकास वाला राजी है बिल्कुल सत्ते बात है उत्तर प्रदेश और देश के प्रती ब्यक्ति आई के बीच अंतर बढ़ रहा है बिल्कुल सत्ते बात है उत्तर प्रदेश में कुल बोए छेतर के लगबग 28% असिंचित हैं ये बात भी मेरे दोस्तों सत्य है और चौथा अपसंद दे रहा है कि प्रदेश की साखछड़ता में देश की तुलना में तिबर बिद्धी हुई है मेरे दोस्तों ये बात बिल्कुल गलत है क्योंकि अगर साखछड़ता की बात की जाए वो भी देश की तुलना में देश की तुलना में अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश की साखछड़ता दर देश की तुलना में कम है और ये आपसंद कहरा है कि तिबर बिद्धी हु हो जाएगा चलिए अगर माल लीजिए में दोस्तों अगर आप बात करते हैं देश की देश की साख चड़ता दर कितनी है तो वह आपके 64.04 है जीरो चार परसेंट है लेकिन अगर वह उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो वह आपका 67.68 तो कहीं न कहीं ये कमी है ज्यादा नहीं है और आपसन दे रहा है कि तीपर बिद्धी हुए तो इस प्रकार ये गलत हो गया ठीक आगी बढ़ेंगे मेरे दोस्तों कुछिशन नंबर चार की तरफ कथन दिया है और कारड दिया है उत्तर प्रदेश के चारो आर्थी छेत् नगरी कारड उच्च अस्तर का है यही कारड है मतलब आन लिंगान उपाद नियुंतम है तो क्या यह दोस्तों बात तो दोनों सही है इस प्रकार ए और आर दोनों सही आर ए की ब्याख्या नहीं करता है ठीक चलिए आगे बढ़ेंगे प्रदेश में नियूजन की विकेंद रहा होगा लिखा है मेरे दोस्तों उत्तर प्रदेश का पस्मी भाग पूरी भाग से अधिक विक्सित है यह बात मेरे दोस्तों यह बात लिखी है कि उत्तर प्रदेश का जो पस्मी भाग है वो पूरी भाग से अधित विक्सित है सही बात अगला लिखा है या उसकी समाज एक ही ब्याख्या करता है प्रदेश के अर्थ बेवस्ता के संदर में निम्न कत्रों में कौन सही है सही पूछ रहा है मेरे बात दोस्तों सही पूछ रहा है प्रती ब्यक्ति राश्टी आए और प्रती ब्यक्ति राजय आए में अंतर निरंतर बढ़ रहा है सही बात है मेरे द लिखा है तीसरा option संपूर देश की तुनला में प्रती एक लाख जन संख्या पर कारखानों की संख्या उत्तर प्रदेश में अधिक है ये बात बिल्कुल गलत है मेरे दोस्तों क्यों कि कारखाना कम है तो option C हो जाएगा एक और दोस्त सही है आगे बढ़ेंगे question number 8 की तरप उ क्रिमन में कौन राजी सरकार का कर नहीं है मेरे दोस्तों तो कर जो है राजी सरकार का आएकर जो मेरे दोस्तों है option number B जो दे रहा है आएकर ये राजी सरकार का कर नहीं है ये केंद्र सरकार वसूलती है प्रदेश को कितने आर्थिक छेत्रों में बाटा गया है मेरे दोस्त ठीक आगे बढ़ेंगे प्रदेश में सरवाधिक पिछड़ा चेतर है में दोस्तों तो सबसे ज्यादा कोई चेतर पिछड़ा है तो वो आपका पूर्वी चेतर पिछड़ा हुआ है पूर्वी चेतर जहां पे मौ, बलिया, आजमगड, देवरिया ये सब आते हैं आगे बढ़ेंगे में दोस्तों, प्रदेश के कुल कर्म कारों में से सरवाधिक प्रत्षत कर्मकार नियोजीत हैं, कुश्चे नमबर 13 देखिए, 13 सही जवाब हो जाएगा, क्रिसी चेतर में है, आपसर नमबर A, क्रिसी चेतर में, सबसे जाता कर्म कार है आगे बढ़ेंगे, बुंदेल खंड आर्थिक चेतर में जनपदों की संख्या कितनी है, तो जनपदों की ये संख्या है में दोस्तों, वो आपकी, जनपदों की संख्या कितनी है, तो वो आपकी है, साथ, आपसर नमबर A, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आगे बढ़ेंगे और दोगिक बिकास की दिष्टी से उत्तर प्रदेश का कौन सच्छत सरवाधिक विक्सित हुआ तो पस्चिमी सही जवाब हो जाएगा आगे बढ़ेंगे उत्तर प्रदेश में मूले वर्धित कर WAVAT लागू हुआ, तो ये कब लागू हुआ मेरे दोस्तों, ये लागू हुआ एक जनवरी सन 2008 को लागू हुआ, तो आपसन नमबर B सही जवाब, उत्तर प्रदेश का कौन ब्यापार कर जोन अधिकतर ब्यापार क संग्रह करता है, तो सबसे ज़्यादा कर लखनों में मेरे दोस्तों, सबसे ज़्यादा कर लखनों में संग्रह किया जाता है, तो आपसन नमबर C सही जवाब, आगे बढ़ेंगे, उत्तर प्रदेश सरकार की आएका सबसे बड़ा भाग आता है, तो कहां से आता है मेरे दो तो क्या इसकी निकटता है मेरे दोस्तों कच्चे माल से कच्चा माल हाज जादा मिलता है इसलिए आप इस सस्ता माना जाता है आगे बढ़ेंगे निमन में कौन परदेश का पारंपरिक उद्धोग नहीं है तो उरुवरक जो आपका है वो नहीं है सूती वस्त भी है सीमेंट भी बनती है चीनी भी बनती है तो इस परकार आपसन नंबर बी सही जवाब निमन में किस है खेतू फारुखा बाद जाना है अगर आपको फारुखा बाद जाना है तो आपको छफाई फार्मा उद्धोग महां मिलेंगे तो आपसन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा ठीक मैच कि करना है तो केंद्रों को उद्द्यों को किसो करने की बात आजाती है तो सबसे पहले बात में परक निआजा देखिए मैब दुश्त ओए और कर ुरूरक के लिए partner बया बनकी долu की बात किसके लिए वो आपका है बारा बंकी आपका किसके लिए प्रसीद दें बारा बंकी बताएं किसके लिए प्रसीद दें मेरे दोस्तों तो बारा बंकी जो आपका है मेरे दोस्तों वो है पॉली फाइवर और कान पूर जो आपका है भी स्पोर्टक के लिए ठीक और बारा बंकी आपका दो तीन एक चार आप का तो आप्सर नमर बी बिल्कुल सही जवाब आगे बढ़ेंगे मिर दोस्तों तो तो गीवड़ा जो मैं दोस्तों गीवड़ा जी कि ए गीवड़ा क्या है UPPCS में कुछा गया है तो मैं दोस्तों गोरखपूर और दोग विकास प्राधी करण है जी से मतलब गोरखपूर ठीक वह आपका गोरखपूर के लिए आगे बढ़ेंगे सूची एक को सूची दो से मैचिंग करना है में दोस्तों सूची एक को सूची नीचे कूर दिया है उपर ये दिया है तो सबसे पहले अगर बात करते हैं चूर्ग सबसे पहले चूर्ग आपका किस के लिए परसीद दें तो सिमेंट के लिए परसीद दे ठीक फिरोजाबाद किसे लिए परसीद दे तो चूड़ियों के लिए अली गड़ का बात करते हैं तो ताले के लिए और मेरट खेल के सामान के लिए तो आपका option मिल जाएगा 3 4 3 4 1 2 3 4 1 2 कहा दिखाई दिया है मेरे दोस्तों 3 4 1 2 आपका option नमबर c बिल्कूल दिखाई दे रहा होगा 10 4 1 2 3 4 1 2 आप लोग करेंगे मेरे दोस्तों और आगे बढ़ेंगे अगले question की तरब पचीसवा कुशन, दादरी, चुनार, चुर्क, डला, सभी के कर खाने हैं, जो उत्पादित करती है, सिमेंट उत्पादन करता है मैं दोस्तों, चुर्क में और डला भी है, चुनार भी है, और दादरी है, सब क्या करते हैं, तो यह आपका सिमेंट का उत्पादन होता है, तो नीचे कूट उपर option दिये है, तो सबसे पहले, रेनु कोट की बात की जाए, तो aluminium के लिए है, रेनु कोट आपका aluminium के लिए है, e túlici-esque की बात की जाए, तो आपकी ontob beta plant के लिए, życiec Tuble की बात की जाए है, तो आपका खेल का सावान अभी, अब भी आया था कुशन में और अली गड़ ताले के लिए पसीद दे तो सही जवाब हो जाएगा चार दो एक तीन चार दो एक तीन चार देखे दो नम दिख रहा है चार के बाद दो दो नम दिख रहा है फिर उसके बाद चार, दो, एक, तीन, एक, तीन किसमें दीख रहा है तो C में दीख रहा है तो इस परकार आफसर नमबर C को हम बिल्कुल सही टिक कर देंगे ठीक, चलिए मिज़ दोस्तों, कुश्चन पहले जो आपको आता है पहले उसको किया किये ठीक, ज्यादा फसने की ज़रूबत नहीं है मिज़ दोस्तों, ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, 27 वा कुश्चन लेंगे, उत्तर प्रदेस में प्रथम निर्याद समवर्धन और दोगिक पार्क अस्थापित किया गया है मिज़ दोस्तों, तो ये आपका कहा अस्थापित किया गया है, तो ये सबसे पहले फिरोजाबाद चूडियों के लिए, फिरोजाबाद चूडियों के लिए, कानपूर चर्म माल के लिए, नजीबाबाद जो आपका है मिज़ दोस्तों, वो आपका किसले परसीद है, नजीबाबाद आपका फ्लाइबूड और साहरनपूर कागज के लिए, तो तो एक चार तीन तो option number A करे की जवाब हो जाएगा ठीक चलिए अब आगे बढ़ते हैं और questions आज 60 हैं उत्तर प्रजेस खादी ग्रामद दोग बोर्ड की असापना हुई तो खादी ग्रामद बोर्ड की जो असापना हुई उननी सो साथ में कब हुई उननी सो साथ में खादी बोर्ड की जो असापना हुई थी आगे बढ़ेंगे उत्तर प्रजेस में दिया सलाई उत्द्योक का प्रमुक केंद्र है तो ये अपका बरेली है मिरे दोस्तों बरेली हैं बरेली आगे बढ़ेंगे सुमेलित करना है ये मिरे question फिर से आ गया है वही question तो देखिए लकड़ी के खिलाउने चलिए सबसे पहले बात करते हैं मिरे दोस्तों जो पहले आता है पहले उसको लगाता है तो सबसे पहले अगर बात की जाए तो खेल का समान लागा लिए खेल का समान मेरट अभी आपने पढ़के आया या आप दिया सलाई अभी आपन 1-3-1 के वाद 4-2-3-1-4-2 आप सरंब्ड़ी आपका बिल्कुल करेक्ट जवाब मेरे दोस्तों मेरे मित्रों मेरे बाईों हो जाएगा चैनल पे नए हो तो चैनल पर मेरे दोस्तों सब्सक्राइब रूकर और मेरा मनोबल जरूल बढ़ाएगा आगे बढ़े के फیरोजा बाद किसके लिए प्रसिद्ध है चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है मिरे दोस्तों यूबी PCS में में कुशन पूछा गया 2007 में तो चूड़ियों को आप लगाएंगे आगे बढ़ेंगे आपसन स्टिक करेंगे आगे बढ़ जाएं ताले जो आप क्या है आप देखा था अबी देश की तीसरी रेल कोच फैक्टरी स्थापित की गई देश की तीसरी रेल कोच फैक्टरी कहां पर स्थापित ही गई तो राय बरेली में में दोस्तों कहां पर राय बरेली PCS में में कुशन पूछा गया है चलिए आगी बढ़ते हैं अगला कुशन लेते हैं में दो दोस्तों और रोजगार की दिश्ची से उत्त्र प्रद्रत का सबसे बड़ा उद्योग है तो सबसे बड़ा उद्योग जो है वह आपका हत्करगा है रका गई ये सब सिमेंट उद्योग के लिए प्रसीद हैं मेरे दोस्तों किसके लिए सिमेंट उद्योग के लिए प्रसीद हैं इसको टिक करेंगे आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों कुश्चन नमबर 36 को लेंगे फिर से वही कुश्चन एक और दो को सुमेलिद कीजिए और जो ज तो इस प्रकार आपका सही जवाब क्या हो जाएगा एक और में दोस्तों इस प्रकार options को हम चैन करेंगे आपसन का चैन करेंगे तीन एक चार दो आपसन नमबर ए बिल्कुल सही चलिए अगला कुशन सुमेली तो नहीं है मेरे दोस्तों तो डीजल जो देरा है करखाना वरांट सी सही है इंडियान टेलिकॉम नहीं नहीं सही है मौडरन बेकरी जो देरा है लखनों में ये बिल्कुल गलत है मेरे दोस्तों आपसन नमर सी यहां पे जवाब हो जाएगा आगे बढ़ेंगे उत्तर प्रदेश में विजिस्ट आर्थिक जोन अस्थापित किया गया है तो कहां पे अस्थापित किया गया है मेरे दोस्तों तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा यूपी पीसे दोयाच्छे में कुशन अगया है तो आग्रा, कानपूर और नोईडा आपसन नमर एक प्रफ्रवास्ट को टिक करेंगे आगे बढ़ेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, रेनु कोट जाना जाता है, एलमुनियन उद्धोक के लिए, किसके लिए, एलुमिनियम उद्धोक के लिए, रेनु के कोट जाना जाता है, आगे बढ़ेंगे, और फिर से मैचिंग आ चुकी है, फिर से मैचिंग आ चुकी है, तयार रहे, आपस उसके बाद अगर बात की जाए चीनी मिटी के जो बरते हैं में दोस्तों चीन हट ची से चीन हट ची से चीनी मिटी और कांच का समान फिरोजाबाद चूड़ियों के लिए परसीद है इस परकार सही जवाब हो जाएगा दो दो चार दो चार एक तीन दो चार एक और लाश्ट में आफसर नमबर 3 मतलब 24-13 कहां दिखाय दे रहा है तो आफसर नमबर 1 को टिक करके आगे बढ़ेंगे उत्तर प्रदेश में लगू एवं मध्यम उपकरमों को जिसके दोरा दिर्ग कालीन रिण उपलब्द कराया जाता है तो किसके दोरा मेरे दोस्तों दिर्ग कालीन रिण उपलब्द कराया जाता है वो आपका है उत्तर प्रदेश और द्योगिक उत्तर प्रदेश वित्ती नि में खेलकुद के सामान का बनाने का उद्दोग गलत है अभी आपने पढ़ाए कि यह मेरट में खेलकुद का सामान ठीक तो अफसर नमर सी को ठीक कर देंगे आगे बढ़ेंगे गलत यूग में पूछ रहा है मेरे दोस्तों चमडा कानपुर सई है मेरे चीनी सई है वरारसी सि कर देरा है यह अपसर नमर सी दिया यह गलत दिया है ठीक साहरनपूर कावेक्षि लिए प्रसीदे लोगर प्रिमे कुष्टन दोहजार देरह में मेरे दोस्तों कुष्टन पूछा गया है तो देखिए जो बीसमें कुष्टन आतें कई न कई पूछे हैं आगे बढ़ेंग सब्सक्राइब करते हैं अगर इंडियन टेली इंडिस्ट्री तो यह आपकी राइबरेली में पहले का अपसंद दो ट्रांसफार्मर फैक्ट्री जहासी हो जाएगा कृतिम अंग निर्माड और नीचे दिया है उर्वक का खाना तो कृतिम अंग जो निर्माड होता है कानपुर में और उर्वक का खाना फूलपुर में है कहा है फूलपुर में इस प्रकार आपका सही जबाब हो जाएगा दो तीन एक और चार आपको जिस ओप्सन से दिखाई दे आप उसको टिक कर सकते हैं अपसन नंबर अफसन नंबर 2 3 2 3 1 4 अच्छा स्वरी ऑफसर नमबर 23 14 ऑफसर नमबर सी को आप टिक कर देंगे ठिक आगे बढ़िये आगे बढ़िये में दोस्तों और चलिए लिखा है कि तीसरी रेल कोच़ फै्ट्टृ देखिए एक तरपंधिया है तो जिसे माल कि यह एक कुछ नाफ़का गलत है प्रकार यह पूरा आपसर नहीं गलत हो गया आगे बढ़ेंगे फिरोजाबाद पार्टरी उद्दों के लिए परसीद नहीं है जो फिरोजाबाद आपकी कांच के समान के लिए परसीद दे तो आपसर नमर बी भी बिल्कु गलत क्योंकि लिखा है कि केवल दो और तीन साही ह है बिल्कु सही बात में दोस्तों लेकिन आगे का लिखा है पॉलिष्टर रेसा फैक्ट्री बारा वंकी मेशती थे यह बात भी सही है इस प्रकार आपसर नमबर तीन चार जिसमें दिया है केवल तीन तथा चार चार सही हैं आपसर नमबर सी को टिक करेंगे तो आपको आ सर्टर wości काश्ट नकासी आपका बर्यले में जो लखड़ी से आप समान बनते हैं अगर उसके बात बात की जाए काश्ट पादुका जिसके खलाओं कहते हैं तो जिसे हम खलाओं के जारे भीड में बन ड़ोस्तों तो ख़लाओं और पा पीज़ी भीत में बनता है और जो ज तो दो एक तीन चार को आप टिक कर दिएगा ठिक चीज़ें आपको कंफर्म करने हैं आपको कैसे दे रहा है उसके डिपेंड आपको नहीं रहे नहीं मित्रों तो अगे बढ़ेंगे मित्रों उनन चार्श कुस्चन लेंगे एक तरफ दियाओ दोग यकेंद्र प्रमकुत दो है मेरे दोस्तों आगरा के अगर बात की जाए मेरे दोस्तों किसकी आगरा तो परेटन के लिए प्रसीद दे इसके बाद अगर कानपूर की बात की जाए तो चमड़े का समान के लिए प्रसीद दे मेरट की बात की जाए तो खेलकुत का समान आपसर नमबर दो जो दिखा है और मुरादा बाद आपका धातू पातर प्रक्रसिद दे찍े हैं तो इस परकार आपका अपसंस क्या हो जाएगा 4, 1, 2, 3 4, 1, 2, 3 तो आपका 4, 1, 2, 3 भी में है, 2, 3, 2, 1, 2, 3 फिर एक तो है नहीं तो इस परकार आपको 2 ही मिल गए बाुत है ठिक तो जहां पे जहां पे मतलब पहले आप ढूना कीजिए जो आपसंस एक ही लाइन में मिलते चले जा रहे हैं उसी को आप सबसे पहले लगाया कीजिए तो आगे बढ़िए पचास नमर का कुश्चन में 260 कुश्चन है प्रदिस में रेलवे कोच फैक्टरी अस्ताफित की लोवर में में कुश्चन पुछा गया है फिर अगला कुश्चन है बावन इनी सो तीन आगे बढ़ेंगे चमण कुश्चन लेंगे उत्तर प्रदेश और दोगिक विकास निगम अस्थापित है उत्तर प्रदेश और दोगिक विकास निगम कानपूर में अस्थापित है में दोस्तों कानपूर सही जवाब हो जाएगा आगे बढ़ेंगे उत्तर प्रदेश में च बोस्तों तेला स्वासाला मत्हुरा में बिलकुल सही जवाब तेला इसल और सालo जो यह सुमेली थे regulक्त सञयन्द कालीन उद्ड़ सई रहा में वह घृभाटhol यह उत्वल 상황 बहli बहला में या पीर कालीन उद्ध्य तो यह हमको गलत लग रहा है और ये गलत है भी इस परकार option नुमर B को tick करेंगे आगे बढ़ेंगे अगला question उत्तर प्रेस में software था business process out sourcing उद्योग का सबसे बड़ा केंदर है मेरे दूस्तों सबसे धातु में किस धातु के हस्त कला उद्योग के लिए मुरादाबाद को जाना जाता है मेरे दोस्तों मुरादाबाद को किस लिए जाना जाता है आपको पता है पीतल के लिए मुरादाबाद जाना जाता है मेरे दोस्तों आगे बढ़ेंगे निम्न यूग्मों में कौन एक सही नहीं है मेरे दोस्तों सही नहीं की बात करता है मेरे दोस्तों तो जरा ध्यां से देखिए ताला अलीगर सही है काली उद्दोग भदोई सही है चूडी उद्दोग सा जहांपूर दे रहा है यह आपका मेरे दोस्तों गलत जवाब है क्योंकि जो चूडी उद्दोग आपका क वो आपका फिरोजाबाद है, सा जहाँपूर नहीं है, चिकन उद्योग लखनौँ सही दे रहा है, इस परकार आपसर नमबर सी को टिक करेंगे, और मेरे दोस्तों, ताला उद्योग अलिगर कालीन उद्योग भदोई, चिकन उद्योग लखनौँ, यह सही दे रहा है, तो आ की पी 2019 में कुश्चन पूछा गया है, फिरोजाबाद के पिछले अगला कुश्चन, 62, फिरोजाबाद में पिछले 200 वर्सों से निम्न में से किस वर्स्तों का उत्पादन किया रहा है, बताए, 200 वर्सों से किस का उत्पादन हो रहा है मेरे दोस्तों, द्यान दीजे मेरे फिरोजाबाद पिछले 200 सालों से कर रहा है, आगे बढ़ेंगे, निम्न में कौन जिला कालीनों के उत्पादन और निर्यात के लिए परसीद दे, कालीन मतलब वही चटाई इसको बोलते हैं, भदो ही एक ऐसा जिला है, जो कालीन के लिए परसीद है, आगे बढ़ेंगे 64 नम चुना गया था, आगे बढ़ेंगे, निम्न में किस सहर में लकडी से ढोलक बनाने की लगबग 300 इकाईया हैं, लकडी से ढोलक बनाए जाती है, वो उत्तर प्रदिस का कौन सा जिला है मेरे दोस्तों, निम्न लिखित में से पता करना है, इसी इनी निम्न में से पता करना है वो कौन ऐसा जिला है उत्तरप्रदिस का जहां पर लकडी के ढोलग बना जाते हैं जरा ध्यान दीजिए अमरोहा है कौन है अमरोहा मंडी परिशत 2019 में कुश्चन पूछा गया है अमरोहा को अच्छे तरीके से याद कर लीजिए में दोस्तों और आगे बढ़िए कुश्चन नमबर आगे अब आपका अगला चेप्टर अगली वीडियो में लेकर आएंगे आज की वीडियो में में दोस्तों केवल एक ही चेप्टर हम लेकर आये थे क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा थोड़ी इसमें ज़्यादे कुश्चन थे लगबग सत्तर कुश्चन थे इसलिए इसे हम एक ही वीडियो लेकर जब चेप्टर छोटे होते हैं या कुश्चन कम होते हैं तब हम तीन चैप्टर को एक वीडियो में समाहित करते हैं लेकिन आज एक ही चैप्टर हम लेकर आप आये थे तो में दोस्तों आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सस्क्राइब जरू कीजिएगा बेल आइकन दबाईएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद